टेंथ के बच्चों, हम लोग गद्य खंड के दूसरा पाठ बाल गोविंद भगत पढ़ चुके हैं। आज हम लोग बाल गोविंद भगत पाठ से जो उसके प्रश्न है उसको लिखने जा रहे हैं। तो आइए अब हम लोग प्रश्न उत्तर लिखें। तो पहला प्रश्न बाल गोविंद भगत पाठ से है, पहला प्रश्न आप लिखें। चलिए शुरू करते हैं। खेती बाड़ी से जुड़े बाल गोविंद भगत अपनी किन चारि चारित्रिक विशेषताओं के कारण साधु कहलाते थे? पहला प्रश्न हो गया। अब पहला प्रश्न का उत्तर आप लिखें। बाल गोविंद भगत खेती बाड़ी करने वाले गृहस्थ थे, फिर भी उनका आचरण साधुओं जैसा था। सबसे पहली बात यह थी कि वे अपना जीवन साहब को समर्पित किए हुए थे। वे स्वयं को भगवान का बंदा मानते थे। वे अपनी कमाई पर भी पहले भगवान का हक मानते थे। पूर्ण विराम। इसलिए फसलों को पहले साहब के दरबार में अर्थात कबीरपंथी मठ में ले जाते थे। पूर्ण विराम। वहाँ से जो प्रसाद रूप में वापस मिलता था, कामा लगाइए, उसी से अपना गुजारा करते थे। पूर्ण विराम। वे अपना जीवन को भी भगवान की देन मानते थे, इसलिए वे मृत्यु को दुख नहीं बल्कि उत्सव मानते थे। पूर्ण विराम। उन्होंने अपने पुत्र की मृत्यु को उत्सव की तरह मनाया। लाइन बदल दें। भगत जी कभी किसी के साथ झूठ नहीं बोलते थे, झगड़ा नहीं करते थे। पूर्ण विराम। किसी की कोई चीज नहीं लेते थे। यह साधु होने के ही लक्षण है। पूर्ण विराम। वे अपना तन मन प्रभु भक्ति और भक्ति गीत गाने में लगाया करते थे। पूर्ण विराम। पहला प्रश्न समाप्त हुआ। अब दूसरा प्रश्न आप लिखें। दूसरा प्रश्न है, भगत की पुत्र वधू उन्हें अकेले क्यों नहीं छोड़ना चाहती थी?
भगत उत्तर लिखिए। भगत की पुत्र वधु जानती थी कि भगत जी संसार में अकेले हैं। पूर्ण विराम। उनका एकमात्र पुत्र मर चुका है। पूर्ण विराम। वे बूढ़े और भक्त हैं। उन्हें घर बार और संसार में कोई रुचि नहीं है। पूर्ण विराम। अतः वे अपने खाने पीने और स्वास्थ्य की ओर भी ध्यान नहीं दे पाएँगे। इसलिए वह सेवा भाव से उन, उनके चरणों की छाया में अपने दिन बिताना चाहती थी। पूर्ण विराम। वह उनके लिए भोजन और दवा दारू का प्रबंध करना चाहती थी। पूर्ण विराम। दूसरा प्रश्न का उत्तर समाप्त हुआ। अब आइए आप तीसरा प्रश्न लिखिए। तीसरा प्रश्न है, भगत ने अपने बेटे की मृत्यु पर अपनी भावनाएँ किस तरह व्यक्त की? उत्तर लिखिए। तीसरा प्रश्न का, भगत ने अपने बेटे की मृत्यु को ईश्वर की इच्छा कहकर सम्मान किया। पूर्ण विराम। उन्होंने उस मृत्यु को आत्मा परमात्मा का शुभ मिलन माना, इसलिए उसे उत्सव की तरह मनाया। उन्होंने पुत्र के शव को सफेद वस्त्र से ढककर उसे फूलों से सजाया। पूर्ण विराम। उसके सिराने दीपक रखा। पूर्ण विराम। फिर वे उसके सामने प्रभु भक्ति के गीत गाने लगे। पूर्ण विराम। वे खजड़ी की ताल पर तल्लीन होकर गाते चले गए। पूर्ण विराम। उन्होंने विलाप करती हुई पतोहू को भी उत्सव मनाने के लिए कहा। पूर्ण विराम। अब तीसरा प्रश्न का उत्तर समाप्त हुआ। अब आप चौथा प्रश्न लिखें। चौथा प्रश्न है, भगत के व्यक्तित्व और उनकी वेशभूषा का अपने शब्दों में चित्र प्रस्तुत कीजिए।
उत्तर लिखिए चौथा प्रश्न का। भगत जी गृहस्थ होते हुए भी सीधे सरल भगत साधु थे। पूर्ण विराम। उनकी आयु साठ वर्ष से कुछ ऊपर थी। पूर्ण विराम। वे मझोले कद के गोरे चिट्टे आदमी थे। पूर्ण विराम। उनके बाल सफ़ेद हो गए थे। पूर्ण विराम। उनका चेहरा सदा सफ़ेद बालों के कारण जगमगाता रहता था। पूर्ण विराम। हाँ, वे लंबी दाढ़ी या जटाए जटाएँ नहीं रखते थे। पूर्ण विराम। वे कपड़े भी बहुत कम पहनते थे। पूर्ण विराम। वे प्रायः कमर में एक लंगोटी सी पहने रहते थे और सिर पर कबीरपंथियों की भांति एक कनपट्टी टोपी पहने रहते थे। जाड़ा में वे काला कंबल ओढ़े रहते थे। पूर्ण विराम। उनके माथे पर सदा एक रामानंदी चंदन सुशोभित होता रहता था, जो नाक के एक किनारे से शुरू होता था। उनके गले में तुलसी की माला बधी रहती थी। लाइन बदल दें। भगत जी का व्यक्तित्व गायक भक्तों जैसा था। वे सदा खजड़ी की लय पर प्रभु भक्ति के गाने गा, गाते रहते थे। पूर्ण विराम। उनकी तल्लीनता सुनने वालों को बरबस अपनी ओर खींच लेती थी। पूर्ण विराम। क्वेश्चन चौथा चौथा प्रश्न का उत्तर समाप्त हुआ। अब आप पांचवा प्रश्न लिखेंगे। पांचवा प्रश्न है, बाल गोविंद भगत की दिनचर्या लोगों को, लोगों के अचरज का कारण क्यों थी? उत्तर लिखिए। पांचवा प्रश्न का उत्तर आप लिखें। बाल गोविंद भगत की दिनचर्या लोगों को हैरान कर देती थी। वे भगत जी की सरलता, सादगी पर हैरान होते थे। पूर्ण विराम। भगत जी भूल कर भी किसी से कुछ नहीं लेते थे। पूर्ण विराम। बिना पूछे किसी की चीज छूते भी नहीं थे। पूर्ण विराम। यहाँ तक कि किसी दूसरे के खेत में शौच भी नहीं करते थे। लोग उनके इस खरे व्यवहार पर मुग्ध थे। पूर्ण विराम, लाइन बदल दीजिए। लोग भगत जी पर तब और भी आश्चर्य करते थे जब वे भोर काल में उठकर दो मील दूर स्थित नदी में स्नान करने आते थे। वापसी पर वे गांव के बाहर स्थित पोखर के किनारे प्रभु भक्ति के गीत टेरा करते थे। पूर्ण विराम। उनके इन प्रभाती गानों को सुनकर लोग सचमुच हैरान रह जाते थे। क्वेश्चन नंबर पाँच का उत्तर समाप्त हुआ। अब प्रश्न नंबर छः लिखिए। प्रश्न नंबर छः लिखिए। पाठ के आधार पर बाल गोविंद भगत के मधुर गायन की विशेषताएं लिखिए। उत्तर लिखिए। प्रश्न नंबर छः का उत्तर आप लिखें। बाल गोविंद भगत प्रभु भक्ति के मस्ती भरे गीत गाया करते थे। उनके गानों में सच्ची टेर होती थी। उनका स्वर इतना मोहक, ऊंचा और आरोही होता था कि सुनने वाले मंत्र मुग्ध हो जाते थे। पूर्ण विराम। औरतें उस गीत को गुनगुनाने लगती थीं। पूर्ण विराम। खेतों में काम करने वाले किसानों के हाथ और पांव एक विशेष लय में चलने लगते थे। उन, उनके संगीत में जादुई प्रभाव था। पूर्ण विराम। वह मनमोहक प्रभाव से सारे वातावरण पर छा जाता था। वह मनमोहक प्रभाव सारे वातावरण पर छा जाता था। यहाँ तक कि घनघोर जाड़ा और गर्मियों में भी उमस भी उन्हें डिगा नहीं पाती थी। प्रश्न नंबर छः समाप्त हुआ। आज इतना ही, कल आगे प्रश्न लिखाए जाएंगे।